Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे बात करने यहाँ पे अगले पॉइंट के बारे में। मैं बस यहाँ पे आज का पार्ट वन आ चुका होगा, अगर नहीं देखा है जाके जरूर देखेगा। और यहाँ पे last zero to hero stock है, ठीक है, आज पॉजिटिव था, हालाँकि मार्केट इतना नेगेटिव था कि मार्केट में वो स्टॉक भी फॉल करता हुआ दिखाई दिया। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ वो स्टॉक अगर इंटरेस्टेड है तो होल्ड कर सकते हैं, स्टॉक में स्टिल पॉजिटिव मोमेंटम एक आ सकती है last zero to hero stock के अंदर। अब फटाफट यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं कि सर मार्केट में क्या हो रहा है, पैनिक करना चाहिए क्या, ठीक है। मैं बस पहले ही बोला था सत्तर हजार पे सपोर्ट है, पैनिक मत करना। हालाँकि एफआई के डेटा नेगेटिव आ चुके हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 2000 करोड़ की सेलिंग आज भी की है एफआई ने और डीआई ने खरीदारी की है। डीआई ने खरीदारी की है, उसी के बाद मेरे हिसाब से आज मार्केट में पुल बैक था। ओके, तो अभी भी यहाँ पे दोस्तों एफआई सेलिंग कर रहे हैं। अभी यहाँ पे मेंबर्स ध्यान से सुनना, एक बात बताना चाहूंगा। अभी मैंने यहाँ पे न्यूज़ चैनल देखी थी, वहां पे कुछ बड़े प्लेयर्स के साथ डिस्कशन हुआ था, जैसा कि ब्लैक स्टोन हो गया, ठीक है, ऐसे कोई बड़े बड़े जो प्लेयर्स होते हैं एफआई के, तो वहां पे डिस्कशन ये हो रहा था कि अभी जो मार्केट है, ठीक है, इंडियन मार्केट काफी ओवरबॉट है, ग्लोबल मार्केट में भी ऐसा ही है, जैसे कि यहाँ पे फेसबुक क्रैश हुआ था, मेटा, ओके, तो सभी मार्केट में काफी अभी अपसाइड पे है, काफी ऊपर चले गए, इसकी वजह से कुछ प्रॉफिट बुकिंग वो लोग कर रहे हैं। वो इंटरेस्टेड ये भी है कि यहाँ पे और प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो मार्केट में अभी वॉलेटिलिटी आपको दिखाई प्रॉपरली दे सकते हैं, ये ध्यान में रखें। यानी कि डीआई यहाँ पे खरीदारी कंटिन्यूस करेंगे, लेकिन एफआई बिकवाली करेंगे, बीच बीच में खरीदारी जरूर करेंगे लेकिन फिर से बिकवाली कर सकते हैं, ठीक है। तो इन शॉर्ट में मेंबर्स आपको पोजीशन हल्की रखनी है अगर इंटरेस्टेड है, और मार्केट में एक साथ बल्क में कोई भी स्टॉक मत उठाना। एबीसी स्टॉक हो जाए, कोई भी स्टॉक हो जाए, बल्क में मत उठाना, चाहे आईआरसीटीसी के बम्पर रिजल्ट है, बल्क में मत उठाना, ठीक है। सिंपल लॉजिक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ ये ध्यान में रखना। अब मेंबर्स कुछ रिजल्ट डिस्कस कर लेते हैं, आईआरसीटीसी, यहाँ पे एयरटेल के रिजल्ट और कुछ लेटेस्ट रिजल्ट भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर आप लोगों की यहाँ पे कुछ क्वेरीज लेने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सबसे पहला रिजल्ट आ जाता है यहाँ पे भारती एयरटेल का रिजल्ट। अब यहाँ पे मेंबर्स एक सिंपल सा सवाल आ जाता है कि सर वन शॉट में समझा दीजिए भारती एयरटेल के रिजल्ट कैसे हो जाते हैं। अब यहाँ पे भारती एयरटेल के रिजल्ट की बात करनी चाहे तो टोटली मिस है, जैसे कि आप देख सकते हैं जो स्ट्रीट ने एस्टिमेट किया था वो मिस है। हालाँकि कंपनी फंड रेजिंग करने वाले साढ़े सात हजार करोड़ की, लेकिन मैं आपको बोलना चाहूंगा मेंबर्स रिजल्ट टोटली वीक है, ठीक है। तो क्या करना चाहिए, स्टॉक में फॉल आ सकता है। 700 के अगर ये स्टॉक नीचे गया तो डेफिनेटली फॉल कंटिन्यू रहेगा, स्टॉक 680, 640 तक जा सकता है। और अगर ये डूबा तो रिलायंस, माफ कीजिएगा, अगर ये डूबा तो निफ्टी को भी शायद लेके डूब सकता है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो फोकस करना जरूर कि यहाँ पे भारती एयरटेल के रिजल्ट वीक है, स्टॉक यहाँ पे फॉल में भी कर सकता है और स्टॉक में गिरावट आ सकती है।
क्लियर? अगला मेंबर्स यहाँ पे हो जाता है आईआरसीटीसी का रिजल्ट। अब सिंपल सा सवाल, सर आईआरसीटीसी के रिजल्ट बम्पर है, क्या स्टॉक रॉकेट बनेगा? N O no, stock rocket मेरे हिसाब से तो 90% के चांसेस से नहीं बनेगा। अगर पुल बैक आता है, अगर मॉर्निंग में 6% 10% गैप अप ओपन होता है, कूदना नहीं है, ठीक है मेंबर्स। मैं सिंपल सा वर्ड हर बार यूज करता हूं, क्यों? क्योंकि आप लोग करते हो ऐसा, ठीक है। बहुत सारे रिजल्ट को देख के कूद जाते हैं कि भाई ये प्री मार्केट ओपनिंग 9:15 से लेके 9, माफ कीजिएगा 9:07 से लेके 9:15 आपको प्री ओपनिंग में बहुत ज्यादा आपको हाई दिखाई देता है, 6% 7% बाद में फॉल कर जाता है, तो कूदना नहीं है, ठीक है। उसका मैं रीजन बताऊंगा और रिजल्ट कैसे पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। मेंबर्स रिजल्ट यहाँ पे स्ट्रांगली 3 टाइम्स बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। डिविडेंड भी दिया है twenty rupees, twenty one rupees पर शेयर पे, ठीक है। लास्ट आई थिंक ईयर के अंदर आपको यहाँ पे प्रॉफिट काफी डीप था और लास्ट क्वार्टर के अंदर भी प्रॉफिट काफी कम था, तो quarter on quarter year on year basis पे काफी प्रॉफिट बड़ा जंप है, ठीक है। लेकिन सर क्या इसकी वजह से आईआरसीटीसी को खरीदना चाहिए? एन ओ नो, ठीक है। बड़े प्लेयर्स ने यहाँ पे पता है क्या किया था, जब यहाँ पे आईआरसीटीसी के अंदर मेंबर्स थोड़ा फोकस करना, ठीक है, जब यहाँ पे आईआरसीटीसी गवर्नमेंट ने कुछ न्यूज डाली थी कि भाई हम लोग यहाँ पे कन्वीनियंस चार्ज में यहाँ पे कुछ करने वाले हैं, हम लोग यहाँ पे कमीशन लेने वाले हैं कन्वीनियंस चार्ज के अंदर, तो वो जो बड़ा ट्रिगर था वो नेगेटिव था, इसकी वजह से स्टॉक में पैनिक आया था, ठीक है। तो बड़े प्लेयर्स जब तक नहीं आएंगे स्टॉक में कुछ नहीं होगा, ओके। और अगर मुझसे पूछे सर कहां पे खरीदना चाहिए, 1000 को क्रॉस करता है, सस्टेन करता है तो खरीदने का मौका बन सकता है, वरना मैं यहां पे ना बोलूंगा, टोटली ना बोलूंगा, ओके। हालांकि फॉल तो डेफिनेटली नहीं आएगा, ये गारंटी है, फॉल नहीं आएगा, लेकिन एक साइडवेज हो जाएगा स्टॉक, अभी भी साइडवेज रहेगा स्टॉक। 840, 860, 890 तक जा सकता है, बाद में फिर से फॉल आ जाएगा, साइडवेज हो जाएगा। क्लियर? तो ध्यान में क्या रखना है, जब तक 1000 ब्रेक ना करे तब तक मेरे हिसाब से यहाँ पे कुछ नहीं हो सकता। ये आपके लिए पॉजिटिव हो जाता है कि स्टॉक फॉल नहीं किया है, ठीक है, वरना तो ऐसी जगह पे स्टॉक फॉल किया क्रैश हो जाता, जैसे कि आईएक्स का स्टॉक हो गया। बहुत सारे लोग आईएक्स के अंदर फंस चुके हैं, सर क्या करना चाहिए, सर क्या करना चाहिए। अभी आप लोग को सभी लोग यही बोलेंगे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करो, ठीक है, लेकिन मैंने आपको यही बोला है कि शॉर्ट टर्म में कुछ भी नहीं करना, शॉर्ट टर्म में अवॉइड करो। सेम इन आईआरसीटीसी यहीं पे बोला था कि भले पुल बैक आएगा, कुछ मत करना शॉर्ट टर्म में, अवॉइड करो, अवॉइड करो, लेकिन I am sure आधे सुनेंगे आधे नहीं सुनेंगे और बाद में स्टॉक फॉल करके, ओके। तो सुनना जो बोल रहा हूं वो सुनना। मैंने मैंने आपको पहले ही मेंबर्स बोला था कि स्टॉक साइडवेज आएगा, ठीक है, फॉल टू साइडवेज आएगा, बोला था कि नहीं बोला था, ठीक है, गया कि नहीं गया, ये आप डेफिनेटली कमेंट कीजिएगा, सर यहाँ पे डेफिनेटली आपने बोला था वही किया, ठीक है। तो ये दोस्तों पता चल जाता है, हमको पता चल जाता है कि भाई स्टॉक साइडवेज रहेगा तो फंड कहीं और पे जाके यूज कर सकते हैं हम लोग।
क्लियर? तो मेरे हिसाब से यहाँ पे कुछ ज्यादा मोमेंटम नहीं आनी चाहिए। अगर पुल बैक आता है तो मैं यहाँ पे सिर्फ, अ, वेट एंड वॉच करूंगा, यहाँ पे कुछ नहीं करूंगा, एंट्री एग्जिट कुछ भी नहीं। अगली यहाँ पे दोस्तों हो जाते हैं। अब मैं बस आपको डेफिनेटली बहुत सारे लोग यहाँ पे आईआरसीटीसी के नाम पर ऐसा बोलेंगे भाई खरीद लो खरीदो, ये चांद फाड़ने वाला है, फलाना फाड़ने वाला है। मेरे भाई आधे लोगों को यही लगेगा शॉर्ट टर्म में जाएगा, ठीक है। आप प्रॉपर नहीं बोलते कि भाई शॉर्ट टर्म में जाएगा लॉन्ग टर्म में जाएगा, ओके। तो भाई ऐसा कोई, कोई यूट्यूबर बोलता है भाई चांद फाड़ लेगा तो कोई नहीं फाड़ने वाला ये स्टॉक, ठीक है। स्टॉक 110% डायमंड है, लेकिन शॉर्ट टर्म में क्या होगा ये ना बोलूंगा, अवॉइड करो, बेटर है। ADANI WILMAR का स्टॉक मेंबर्स, ADANI WILMAR की लिस्टिंग बेकार थी, लेकिन स्टॉक ने काफी बड़ा बाउंस बैक किया, ऑलमोस्ट 20% की सर्किट लगाई थी। और जैसे कि बोला था मैं आपको यहाँ पे टेलीग्राम में अपडेट कर दूंगा, तो मैंने आज टेलीग्राम के अपडेट कर दिया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे अपडेट देख सकते हैं। तब यहाँ पे स्टॉक आपको 258 पे दिखाई दे रहा था। स्टॉक की क्लोजिंग बहुत स्ट्रांग है, यहाँ पे अगर देखोगे स्टॉक की क्लोजिंग कहाँ पे है, ADANI WILMAR, okay, तो 268 पे क्लोजिंग है। अब मैं बस जिन जिन लोगों ने यहाँ पे स्टॉक को बाय किया है कमेंट कीजिए कि सर हम लोगों ने बाय किया है। अब यहाँ पे ध्यान से सुनना, अगर मान लो आपका शॉर्ट टर्म का व्यू है, ठीक है, ध्यान से सुनना मेंबर्स, शॉर्ट टर्म का व्यू है तो मैं आपको ये बोलूंगा 258 का स्टॉप लॉस रखो जहां पे खरीदा है, और 295 तक की टारगेट रखो। अगर वेरी शॉर्ट टर्म का व्यू है 290, 295, उससे ऊपर टारगेट मत देखना, वेरी शॉर्ट टर्म, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग टेम्पररी बेस पे ऊपर के लेवल पे आ सकती है, ठीक है। लेकिन आज की क्लोजिंग बहुत स्ट्रांग थी, अपर लेवल पे थी, जो चांसेस ये हो जाते हैं कि स्टॉक 275, 280 तक ये स्टॉक जा सकता है, वेरी शॉर्ट टर्म चांसेस है 290, 295 तक भी जा सकता है, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म का व्यू है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखिए। लॉन्ग टर्म का व्यू है तो मैं तो आपको यही बोलूंगा मेरे भाई 250 का स्टॉप लॉस अगर इंटरेस्टेड है तो रख सकते हैं, वरना नीचे के लेवल पे खरीदारी भी कर सकते हैं, जो है IPO की प्राइस 220, 227 के आसपास IPO की प्राइस पे एवरेज कर सकते हैं अगर इंटरेस्टेड है, ठीक है। ये स्टॉक डेफिनेटली चांद फाड़ने वाला है, लेकिन शॉर्ट टर्म में मत देखिएगा, क्योंकि एक या डेढ़ महीना कम से कम साइडवेज रहेगा। जब यहाँ पे लगेगा रिटेल निवेशक शांत हो चुके हैं, भूल चुके हैं, तब उसके बाद ये स्टॉक रॉकेट बनेगा, जैसे कि अदानी गैस रॉकेट बना था, ओके। तो मेरे फादर के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक ऑलरेडी है, मैंने ऐसा बोला था कि IPO के दौरान मैंने बाय किया था, ठीक है, अप्लाई किया था, और अभी भी प्रॉफिट में है, मैंने होल्ड करके रखा है, ठीक है। मैं इसको 1500 पे सोच रहा हूं बेचूंगा जब ये 1500 पे जाता है। हालांकि व्हाट्सएप ग्रुप को भी ये प्रोवाइड किया है डेफिनेटली, और टारगेट 500 तक के दिए हैं, ठीक है। लेकिन टारगेट अभी भी इंटैक्ट है, 500 इसकी वजह से दिए, सिर्फ टारगेट बोल सकते हैं, और वैसे तो 1500 तक के टारगेट है बेस्ड ऑन द डेटा।
मैं बस अगला स्टॉक का रिजल्ट आ जाता है टाटा टेली सर्विसेज। अब सी मेंबर्स, कंपनी ने लॉस किया है, ठीक है, नेट लॉस किया है, तो भी स्टॉक सर्किट में है। क्यों? कोई आंसर दे सकता है क्यों सर्किट में है? वीडियो को पॉज कीजिए, आंसर दीजिए, सर क्यों सर्किट में है, वो आप मेरे को आंसर दे सकते हैं ताकि दूसरे मेंबर्स को भी पता चले यहाँ पे आपका क्या व्यू है, आपका क्या माइंडसेट है। लेकिन अगर मुझसे पूछे तो मैं टोटली बोलूंगा मैनिपुलेटेड स्टॉक है। कंपनी में फंडामेंटल जैसा कुछ है नहीं, ठीक है, अभी कंपनी ने कुछ प्रॉफिट नहीं किया है, यहाँ पे लॉस मेकिंग है, तो भी स्टॉक 200 पे चला गया, ठीक है। लॉस मेकिंग कंपनी अगर 200 पे जाना है तो फिर वोडाफोन आइडिया क्या बुरा है, ठीक है, वोडाफोन आइडिया बुरा तो है नहीं, तो उसको भी 200 पे ले जा सकते हैं या कम से कम 40 पे ले जा सकते हैं, तो काफी रिटेल निवेशक खुश हो जाते हैं, ठीक है। कम से कम 40 पे तो जा सकता है ना, इतना तो पोटेंशियल होना चाहिए, भले कर्जे वाली कंपनी है, ये तो लॉस मेकिंग कंपनी है, तो टोटली मैनिपुलेटेड स्टॉक है। अगर मुझसे पूछे तो स्टॉक में जीरो टू हीरो तरीके कंसिडर करके होल्ड कर सकते हैं, या तो फिर यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। एक दोस्तों आखिरी लॉजिक देख लीजिएगा, फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर लेते हैं ताकि बहुत सारे रिटेल निवेशक जो होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से स्टॉक में कितना टारगेट आ सकता है, ठीक है। अगर यहां से ड्रॉ करने जाते हैं, यहां तक ड्रॉ करने जाते हैं, तो मेरे हिसाब से स्टॉक के पुल बैक 235 मैक्स 16 कर सकते हैं। इसके ऊपर मेरे लिए भी थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है कहना, 255 या तो 222 तक मैक्स टू मैक्स सस्टेन कर सकते हैं स्टॉक के पुल बैक टाटा टेली सर्विसेज के, ठीक है। अगर शॉर्ट टर्म का व्यू है तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखेगा मेंबर्स, और लॉन्ग टर्म का व्यू है तो मेरे भाई होल्ड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वैसे तो है लगती नहीं है, ठीक है। लेकिन स्टॉक को अवॉइड कीजिएगा, टोटली मैनिपुलेटेड स्टॉक है। अगली यहाँ पे न्यूज हो जाती है टाटा पावर का स्टॉक। मेंबर्स स्टॉक रिजल्ट से पैनिक सेलिंग है, ठीक है। जनरली जो भी यहाँ पे पावर सेक्टर के स्टॉक होते हैं उसमें कुछ पैनिक सेलिंग आ रही है, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, रिजल्ट तक का वेट कर लो, लॉन्ग टर्म का व्यू है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पैनिक मत करना। रिजल्ट के बाद देखेंगे स्टॉक में क्या करना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर पूछो सर मेरा शॉर्ट टर्म का व्यू है, तो रिजल्ट से पहले पहले ही बोला था कि शॉर्ट टर्म का व्यू है, रिजल्ट से 2-3 दिन पहले निकल जाओ, बेटर हो जाता है, ठीक है। हमेशा यही लॉजिक ध्यान में रखना कि रिजल्ट से पहले एग्जिट कर लो अगर शॉर्ट टर्म का व्यू होता है। अगली न्यूज हो जाती है बोरोसिल रिन्यूएबल। अब मेंबर्स लॉट ऑफ मेंबर के मैसेजेस आए थे कि बोरोसिल रिन्यूएबल सर स्टॉक के रिजल्ट बम्पर है, क्या स्टॉक को एवरेज करूं सर, क्या स्टॉक को खरीदारी करूं? N O no. Members yesterday को भी ट्यूब इन्वेस्टमेंट के रिजल्ट थे, लेकिन देखो यहां पे देखो करीब करीब 1 से 1.5% फॉल हुआ है। स्टॉक के नंबर बम्पर है, प्रॉफिट डबल हुआ है, तो भी स्टॉक फॉल किया, ठीक है। तो चांद अगर बेटर रिजल्ट आते हैं, चांद वाले रिजल्ट आते हैं तो भी फॉल करता है, तो मेरे भाई मीडियम रिजल्ट आते हैं, थोड़े पॉजिटिव आते हैं तो भी डेफिनेटली फॉल करेगा। और यही होता हुआ दिखाई दिया बोरोसिल के अंदर और क्लीन साइंस के अंदर, सभी स्टॉक फॉल करते हुए दिखाई दिया। बोरोसिल भी यहाँ पे 2 से 2.5% फॉल किया है। हालांकि कोई प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन वेट एंड वॉच कर लो। शॉर्ट टर्म का व्यू है प्रॉफिट में एग्जिट कर लो, ठीक है। लेकिन लॉन्ग टर्म का व्यू है कोई पैनिक मत करना, स्टॉक पॉजिटिव है।
ओके, तो होल्ड कर सकते हैं। स्टॉप लॉस पूछे तो 600 का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, 600 ब्रेक तो यहाँ पे मिड टर्म एग्जिट कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से स्टॉक अगर 500 पे आता है तो एवरेज जरूर कर सकते हैं, अगर लॉन्ग टर्म ट्रेडर है। 600 पे पैनिक मत करना, 500 पे ऐड कर सकते हैं। ओके, तो स्टॉक रिजल्ट पॉजिटिव है, अच्छा स्टॉक है, कोई पैनिक मत करना। शॉर्ट टर्म में सिर्फ बड़े प्लेयर्स प्रॉफिट बुक करें, इसकी वजह से वॉलेटिलिटी स्टॉक में दिखाई दे रही है। तो मेंबर्स ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज की वजह से कल फोकस में रह सकते हैं। फटाफट यहाँ पे लेटेंट व्यू पूछ रहे थे कि सर लेटेंट व्यू का व्यू क्या है, BPL, LTTS and SBI card को क्या एवरेज करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे कुछ व्यूअर्स की वो क्वेश्चन भी थे, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सर BEPL के अंदर क्या करना चाहिए, मार्कन्स फार्मा। अब यहाँ पे कुछ पहले पॉइंट डिस्कस करते हैं लेटेंट व्यू के बारे में। सी लेटेंट व्यू के यहाँ पे एक बार रिजल्ट देख लेते हैं, लेटेंट व्यू के रिजल्ट कैसे हैं। मेंबर्स लेटेंट व्यू के स्टॉक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट है, आप खुद देख सकते हैं। प्रॉफिट डबल हुआ है, ठीक है, डबल से भी ज्यादा बोल सकते हैं। डेफिनेटली रिजल्ट पॉजिटिव है, लेकिन कूदना मत, ठीक है, डेफिनेटली स्टॉक में कूदना मत, बहुत फंसोगे। स्टॉक एज अ डिस्क्लेमर मेरे पास भी है हाफ क्वांटिटी के अंदर, लेकिन स्टॉक में ये जो बेस है मेरे हिसाब से तोड़ना नहीं चाहिए और आपको ये तोड़ता भी नहीं दिखाई देगा। स्टॉक को खरीदना भी नहीं है। स्टॉक में 600 के ऊपर अगर सस्टेन करता है 3 से 4 दिन तो स्टॉक यहाँ पे 800, 900, 1000 तक जा सकता है। तो मैं यही बोलूंगा स्टॉक के रिजल्ट बहुत ही स्ट्रांग है, लेकिन अभी कुछ मत करना, स्टॉक को खरीदना मत, है तो होल्ड कर सकते हैं। और डेफिनेटली यस, कल ये स्टॉक मेरे हिसाब से पॉजिटिव में क्लोज होना जरूर चाहिए। ओके, और डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं। BEPL के बारे में सर कि BEPL मेरे पास यहाँ पे 195 से है, सर क्या करना चाहिए, बहुत ही फॉल कर चुका है ये स्टॉक। अब यहाँ पे BEPL काफी बड़ा फॉल कर चुका है, सर क्या करना चाहिए BEPL के अंदर? मेंबर्स मैं क्लियरली बोलना चाहूंगा स्टॉक का जितना भी सपोर्ट था 160, 140, ये स्टॉक 140 पे आखिरी सपोर्ट के पास ट्रेड करा है, ठीक है। इसके बाद का सपोर्ट 120 है। ये दोस्तों बेस्ट मौका है मेरे हिसाब से BEPL के स्टॉक के अंदर, ठीक है। स्टॉक अगर देखोगे काफी अच्छा मंथली बेसिस पे स्टॉक ने सपोर्ट लिया है, ठीक है। तो मुझसे पूछे सर क्या करना चाहिए, तो मैं होल्ड ही बोलूंगा, यहाँ पे एग्जिट मत करना, लेकिन यहां से एवरेज करने का मौका बन सकता है। 30% की क्वांटिटी, मान लो आपके पास 100 क्वांटिटी है तो 30 क्वांटिटी के स्टॉक्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, यानी कि 30% के स्टॉक आप यहाँ पे करंट लेवल पे स्टॉक को ऐड कर सकते हैं BEPL के स्टॉक के अंदर। चार से छह महीने के लिए स्टॉक फिर से 160, 180, 190 जा सकता है। ओके, तो डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं, एवरेज कर सकते हैं। और LTTS के अंदर भी डिस्कस कर लेते हैं, LTTS and SBI card.
मेंबर्स स्टॉक यहाँ पे LTTS का एवरेज कर सकते हैं। ये एक बेस्ट लेवल हो जाता है 200 डीमा, ऊपर के लेवल से काफी फॉल किया है, ठीक है। 4000 के आसपास ये स्टॉक आ चुका है। मैंने पहले भी आपको बोला था स्टॉक 4300, ठीक है, कल थोड़ा फॉल आता है, डेफिनेटली एवरेज कर लीजिएगा, लेकिन स्टॉक एक दो महीने साइडवेज रहेगा, बाद में मोमेंटम करेगा, ठीक है। जो फॉल आता है ना, मैं बस एक बात ध्यान से सुनना, मान लो कोई स्टॉक में फॉल आता है, ठीक है, पुल बैक आता है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, पुल बैक फिर फॉल, तो थोड़ा टाइम स्पेंड कर लेगा, बाद में स्टॉक जाके मोमेंटम करेगा, ठीक है। तो जैसा कि आईआरसीटीसी में आपको दिखाई दे रहा था, वैसी ही मोमेंटम आपको इसमें दिखाई दे सकती है। अगर आप ध्यान से देखोगे, फॉल, पुल बैक, फॉल, फिर साइडवेज और फिर यहां से मोमेंटम, ठीक है। तो लॉजिक ध्यान में जरूर रखना कि ऐसे ही स्टॉक मोमेंटम कर सकते हैं, तो स्टॉक एवरेज जरूर कर सकते हैं। और आखिरी यहां पे स्टॉक हो चुका है एसबीआई कार्ड का स्टॉक। अब यहां पे क्वेश्चन आते हुए दिखाई दे कि सर एसबीआई कार्ड में क्या हो सकता है। मैं बस रिजल्ट के बाद स्टॉक ने 900 तक पुल बैक किया था, मैंने आपको पहले ही बोला था 900 के पुल बैक आते ही स्टॉक बाद में फॉल करेगा, ये बाद में फॉल जरूर किया है। स्टॉक का 800 पे सपोर्ट है, जैसे कि आपको मैं हमेशा बोलता हूं डब्ल्यू पैटर्न बनेगा, स्टॉक बाद में ऊपर जाएगा, ठीक है। तो अभी वेट एंड वॉच कर लो, स्टॉक में कुछ मत करना, स्टॉक अगर है होल्ड कर सकते हैं, एवरेज भी मत करना, ठीक है। 800 पे देखते हैं स्टॉक सपोर्ट लेते हैं कि नहीं, 800 पे सपोर्ट लेगा, अगर इस बार 900 को ब्रेक करता है तो स्टॉक 1000, 1100, 1200 तक जा सकता है। होल्ड कीजिएगा, पैनिक मत करना, डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं एसबीआई कार्ड के स्टॉक को। और एक आखिरी क्वेश्चन ले लेते हैं कि यहाँ पे सर मार्कन्स के अंदर क्या करना चाहिए। मैं बस मॉर्फिन लैब के नंबर वीक है, ठीक है, मार्कन्स के भी नंबर है, चांसेस है वीक हो सकते हैं। अगर कॉस्ट के पास है तो एग्जिट कर लेना, वरना तो फिर कोई पैनिक मत करना, स्टॉक डेफिनेटली स्ट्रांग है, ठीक है, होल्ड कर सकते हैं, पैनिक मत करना। रिजल्ट के बाद हम लोग देखेंगे स्टॉक को प्रॉपरली। क्लियर? तो चलिए मैं बस यहाँ पे वीडियो क्लोज करता हूँ। होप वीडियो समझ में होगा, वीडियो पसंद होगा। फिर कोई क्वेरी रह जाती है यहाँ पे कमेंट जरूर कर सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की जरूर कोशिश करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय।